विद्या की देवी वीणा पाणी माँ शारदे के पावन चरणों में सत सत प्रणाम। गलीपा की इस पुरस्कार धरती के प्यारे विद्यार्थियों, अभिभावकों, विद्वान जनों, स्टाफ साथियों और इस महाविद्यालय के क्रमट गुरुजनों, आपका सादर अभिनंदन, मेरा प्रणाम स्वीकार करें। समय बहुत हो गया है और गन्ने को पीस पीस करके और खोई में बदल दिया गया है। बहुत बड़ी परेशानी मेरे सामने है कि इस खोई को अगले पाँच मिनट तक बचा करके रखूं, वरना न जाने ये हवा में उड़ जाए, क्योंकि खाली कुर्सियाँ मेरे हौसले को गिरा रही है, लेकिन सब्र का जो बांध अभी बना हुआ है वो हौसले को और ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहा है। कोशिश करूंगा कि अगले पाँच मिनट तक जो भी चीज़ आप सुने वो घर लेकर के जरूर जाएं। अक्सर कई मंचों से ये मैं बोलता हूं कि ऐसे मंच बड़े बिरले ही मिलते हैं और इन मंचों से कही गई बातें एक कान से घुसी और दूसरे कान से निकल गई तो समझ लीजिए आज का रविवार आपके लिए बर्बाद हो गया। तो जरूर कुछ बात घर लेके जाइएगा। सबसे पहले मैं महाविद्यालय परिवार को धन्यवाद देना चाहता हूं कि इस रण खार के भाग की धरती में एक छोटा सा गुलाब प्लवित करने का काम आपने किया है। एक दिन यही पौधा बड़ा होकर के बहुत बड़ा व्रत वट वृक्ष बनेगा और जिसके कई फल इस क्षेत्र में अपनी सेवाएं देंगे। तो कुलदीप जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इस काम का बीड़ा उठाया, क्योंकि बहुत समय से बात हो रही थी और मैं आप पर नजरें गड़ाए बैठा था कि किसी की उम्मीद का चिराग हो तुम, किसी के हौसले की अंतिम उड़ान हो तुम और किसी के दिए का उजाला हो तुम। जो कुछ भी हो रहा है वो सिर्फ तुम्हारे लिए हो रहा है। और वर्तमान के हालात को देख करके मैं आपके साथ मिलकर के एक लाइन कहना चाहता हूं और वो लाइन घर तक लेकर के जाइएगा। बहुत सारी बातें हुई कि इस क्षेत्र से विषम परिस्थितियों के अंदर किस तरीके से बच्चे निकले, तो मैं आपको कहना चाहता हूं कि आप खुद पर विश्वास रखें और कहें, किससे कहें? खुद से कहें कि जो इंसान पानी से नहाता है वो लिबास बदलता है और जो इंसान पसीने से नहाता है वो इतिहास बदलता है। इस भरी गर्मी में जो पसीना आप निकाल रहे हैं, एक समय वो पसीना आपके लिए इतिहास बनेगा।
हादसों की जद में हो, हादसों की जद में हो तो क्या विचारों को बदल दें? और परेशानियों से घिरे हुए हो तो क्या मुंह मोड़ ले? ऐसा सांचौर की धरती का स्टूडेंट कभी सोचता ही नहीं है। इसलिए कभी भी कैसा भी जलजला आपके सामने आए, पीछे मुड़ करके मत देखना। मैं एक उदाहरण से चार बातें कह करके अपनी बात को खत्म करूंगा, क्योंकि तुम विद्यार्थी जीवन में हो और आप अभिभावक जीवन में हो। हम सबकी एक जिम्मेदारी बनती है कि आने वाले समा-, आने वाले समय में एक सुसंस्कृत पीढ़ी तैयार करें, एक ऐसी पीढ़ी जो देश और समाज को नई दिशा दे सके। आज के जमाने की सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है आदमी के विवेक का गिरना। मेरे मित्र साथी भी पहले कह करके गए थे और विद्यार्थियों आपसे भी एक बात कह करके जाना चाहता हूं, एक एग्जाम्पल के माध्यम से। कभी आपने खुद से प्रश्न किया कि मैं हूं तो क्यों हूं? और जब इस प्रश्न का उत्तर तुम्हें मिल जाए कि मैं हूं तो क्यों हूं, समझ लीजिए तुम्हारा जीवन भाग्यशाली है। मैं एक किताब पढ़ रहा था, the monk who sold his Ferrari, और हिंदी में उसके ऊपर लिखा हुआ था कि तुम्हारी मृत्यु के बाद कौन रोएगा। और उसका पहला प्रश्न मैंने पढ़ा तो उसने लिखा कि कई जीवों में से सबसे बुद्धिमान जीव है मनुष्य, और मनुष्य को अपने जीवन का औचित्य पता होना चाहिए, और जिस मनुष्य को अपने जीवन का औचित्य पता नहीं होता है वो मनुष्य नहीं बल्कि एक रेंगने वाले कीड़े की तरह जीवन जी रहा है। एक दिन उसका जीवन शुरू हुआ और एक दिन उसका खत्म हो जाएगा। मैं चाहता हूं कि कोई भी स्टूडेंट इस तरीके से रेंगने वाला कीड़ा नहीं बने। इसलिए आप अपने जीवन से प्रश्न करें कि मैं क्यों हूं, इसके बहुत सारे उत्तर आपको मिलेंगे। और अगली बात मैं आपको कहना चाहूंगा कि कई बार शायराना अंदाज में कुछ लोग खाली हाथ आए थे, खाली हाथ जाएंगे, क्या साथ लेकर आएंगे और क्या साथ लेकर जाएंगे। मैं कहता हूं ये पंख खाली हाथ आते जरूर है, लेकिन यदि ले जाना चाहते हो तो बहुत कुछ ले बहुत कुछ ले जा सकते हो। सैकड़ों साल लोग आपके विचारों को याद रखें, लोग आपके कामों को याद रखें, आप ऐसी कीर्ति ले जा सकते हो। कभी-कभी किसी मंच से हम विवेकानंद को याद करते हैं, विवेकानंद की तस्वीर हाथ में लेते हैं। मित्रों, विवेकानंद खाली हाथ आए थे लेकिन हजारों हाथ को भर करके चले गए।
इसलिए मैं कहता हूं कि आप भी जब जाओ इस दुनिया से, क्योंकि ये तो प्रकृति का नियम है, जाना सबका तय है, कोई जल्दी जाएगा, कोई देर से जाएगा, लेकिन जाने के बाद कोई ये कहे कि अमुक इंसान बहुत अच्छा था, समझ लीजिए आपका जीवन धन्य है। स्टूडेंट का ये कर्तव्य होता है, स्टूडेंट का ये धर्म होता है कि आप गुरुजनों के दिलों में उतरें, आप अभिभावकों के दिल में उतरें, आप समाज के दिल में उतरें। आप समझते होंगे कि ये बातें मंच से केवल आदर्श ही लगती है, लेकिन मैंने परिवर्तन देखे हैं। और आज के बाद यहां जो 500-700 स्टूडेंट बैठे हैं, मुझे विश्वास है कि गणपत सिंह जी के सुनने के बाद किसी एक का हृदय परिवर्तन जरूर होगा। और हम यही चाहते हैं कि किसी एक मंच से चार घंटे तक कोई विचार जाए और एक इंसान की यदि जिंदगी बदल जाती है तो कुलदीप जी आज का आपका ये प्रोग्राम सार्थक होता है। जरूरी नहीं है कि आप सब बदल जाएं, जीवन में कभी कुछ एक ऐसे मोड़ आपके आएंगे जो किसी इंसान की रास्ते को बदल सकते हैं। और हम चाहते हैं, कुलदीप जी चाहते हैं कि आपके जीवन में भी एक ऐसा मोड़ आए। तो मैं बात करता था आज के जमाने में सबसे बड़ी विवेकशीलता की है। आदमी आदमी नहीं बन रहा है, जरूरत इस बात की है कि आदमी को आदमी बनना चाहिए। एक बहन को अपने भाई की सच्ची बहन बनना चाहिए, एक भाई को अपने बहन का सच्चा भाई बनना चाहिए, एक बेटे को अपने बाप का सच्चा बेटा बनना चाहिए। एक छोटी सी कहानी जो हृदय को झकझोर देगी, उस कहानी से मैं आपको ये बात कहना चाहूंगा। उन्नीस सौ तिरानवे की बात है, 1993 के अंदर अफ्रीका के अंदर एक भयंकर अकाल पड़ा था और सूडान सहारा मरुस्थल का एक भयानक देश, और उस समय अफ्रीका का, दक्षिणी अफ्रीका का मशहूर फोटो चित्रकार, फोटो कार्टूनिस्ट केविन कार्टर, जिसका आपने नाम सुना होगा। सुना है किसी ने केविन कार्टर का नाम? या मेरी जबान से कभी सुना होगा? मैं अक्सर बच्चों से ये बात करता हूं। नहीं सुना है तो जो तुम्हारा मोबाइल है, सुखराम जी ने कहा है ना कि ये बम है, इसमें खोज लेना केविन कार्टर कौन था, और पढ़ने के बाद जरूर उससे कुछ समझने को मिलेगा। दुनिया का मशहूर फोटो जर्नलिस्ट था केविन कार्टर, दक्षिणी अफ्रीका का रहने वाला, सूडान के उन भयानक मरुस्थल से होकर के जा रहा था। अकाल की साया इतनी खतरनाक थी कि चारों तरफ लाशों के ढेर ही ढेर थे। और जब वो अपने मार्ग से जा रहा है तो एक छोटा सा बच्चा, बच्ची कहा गया जिसको कि वो बच्ची थी, बाद में पता चला कि वो बच्चा था। एक छोटी सी बच्ची झोंपड़ी से कुछ मीटर दूर नग्न अवस्था में रेंगती हुई उस झोंपड़ी की तरफ जा रही है और उससे महज दस मीटर पे दूर एक गिद्ध बैठा है। वो इंतजार कर रहा है कि कब ये बच्ची मरे और कब मेरा भोजन बने। उस चित्रकार ने एक बढ़िया चित्र लिया कि गिद्ध इंतजार कर, लिखा कुछ नहीं, भाव यह था कि गिद्ध इंतजार कर रहा है मरने का, वो भोजन का निवाला बने उसका।
और वो चित्रकार कोशिश करता है, कार्टूनिस्ट कोशिश करता है गिद्ध को हटाने की, लेकिन गिद्ध हटता नहीं और वो जल्दी में होता है, चला जाता है। और वो फोटो दुनिया के सबसे मशहूर पत्र, पत्रिका न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर छपती है और दुनिया में उसकी वाहवाही होती। बहुत शानदार फोटो था, अफ्रीका का नजारा दुनिया में प्रस्तुत किया गया। कुछ लोगों ने आलोचना भी की थी। और उसी फोटो की वजह से 1994 के अंदर केविन कार्टर को दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में पुलित्जर पुरस्कार मिला था। जिस फोटो ने केविन कार्टर को दुनिया का मशहूर फोटो जर्नलिस्ट बनाया था, मित्रों याद रखना, उसी फोटो ने उसके जीवन का अंत कर दिया। जब पुलित्जर पुरस्कार का समारोह हुआ था यूनिवर्सिटी के लॉ मेमोरियल लाइब्रेरी में, और पुरस्कार खत्म होने के बाद एक लेडी पत्रकार खड़ी होती है और केविन कार्टर से पूछती है कि मिस्टर कार्टर, उस बच्ची का क्या हुआ? केविन कार्टर एक बार अवाक रह जाते हैं, उत्तर देते हैं कि सॉरी मैम, मुझे नहीं पता, मैं वहां से निकल गया। और दूसरा उत्तर करती है, दूसरा प्रश्न करती है, प्यारे विद्यार्थियों ध्यान देना उस प्रश्न पे, वो कहती है कि मिस्टर कार्टर कितने गिद्ध थे? तो कार्टर कहता है कि एक। वो कहती है यू आर रॉन्ग, वहां दो गिद्ध थे। एक गिद्ध वो था जो अपनी पेट की भूख बुझाने के लिए, जिसके पास प्रकृति ने विवेक नहीं दिया था, वो इंतजार कर रहा था उसके मरने और खाने का। और दूसरा गिद्ध वो था जिसमें मनुष्यता प्रकृति ने भरी थी लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं किया, विवेक का इस्तेमाल कर सकता था लेकिन किया नहीं, केवल इस चक्कर में कि वो मशहूर हो जाए और अपना काम करे। और वो गिद्ध था मिस्टर कार्टर आप। चारों तरफ सदन अवाक रह गया। ये बात कार्टर के दिल को गहरा आघात कर गई और महज तीन महीने बाद उसी केविन कार्टर ने आत्महत्या कर ली। विद्यार्थियों, इसमें ताली मत बजाना, ये ताली बजाने की बात नहीं है। विद्यार्थियों, जब हमें विवेक का इस्तेमाल करना होता है उस समय हम किसी उपलब्धि के चक्कर में विवेक का इस्तेमाल नहीं करते हैं और कुछ अनायास ऐसी गलती कर बैठते हैं जो हो सकता है जीवन में हमारे लिए अंत का एक कारण बने। इसलिए हमेशा ऐसे मंचों से ये बातें सीखने को मिलती है और ये जीवन में आदर्श के रूप में उतारी जाती है। और अंतिम कहानी कहकर के मैं मेरी बात को खत्म करना चाहूंगा। उस कहानी में, एक ही कहानी में चार बातें, और मैं हमेशा स्टूडेंटों से कहता हूं, और हो सकता है गलीपा की इस धरती पर भी मैंने कही होगी, लेकिन फिर भी याद रखना क्योंकि तुम याद कम रखते हो। दो चार बातें हैं जिसको लेकर के विद्यार्थी हमेशा असमंजस की स्थिति में रहते हैं। जैसा डॉक्टर साहब ने कहा था कि एक तो कभी-कभार ये मन में फीलिंग होता है कि मैं एक एवरेज स्टूडेंट हूं या मीडियम से भी लो स्टूडेंट हूं, मैं कुछ कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। जो जेएनयू से निकलने वाले बच्चे उनका मैं कंपैरिजन कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। मैं टेंथ के अंदर फिफ्टी परसेंटेज पास हूं, ये कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा। लोग कहते हैं कि तुम बड़ा कमजोर है, ये कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। इस बातों को लेकर के आप हमेशा घिरे रहते हैं।
आपने दुनिया के एक मशहूर वैज्ञानिक का नाम सुना होगा, थॉमस अल्वा एडिसन। ये कहानी नहीं सुना है तो बहुत पीछे हैं, क्योंकि गूगल के पास ये कहानी पड़ी है। थॉमस अल्वा एडिसन, जिसको तुम जानते होंगे, जिन्होंने दुनिया को रोशनी दी। थॉमस अल्वा एडिसन को जब स्कूल के अंदर भर्ती करवाया गया, छोटा सा था, कहते हैं कि वो सामान्य बुद्धि का या कम बुद्धि का बच्चा था। मैं नहीं मानता, इस मंच से माफी मांगता हूं कि वो सामान्य बुद्धि का बच्चा नहीं था, समझने वालों की बुद्धि कमजोर रही होगी। उस विद्यालय को, उस विद्यालय में जिसने उन, जिसमें उनको एडमिट करवाया गया था, उस विद्यालय ने एक चिट्ठी लिख करके और एडिसन को दी कि अपने अभिभावक को जाकर के दे देना। उस चिट्ठी में लिखा था कि प्रिय अभिभावक, आपका एडिसन बहुत ही कमजोर बुद्धि का है और हमारा विद्यालय आपके एडिसन के लेवल का शिक्षा नहीं दे पाएगा, इसलिए आप इन्हें किसी दूसरे विद्यालय में भेज दीजिए या खुद शिक्षा दीजिए। और ये बात हकीकत है। वो चिट्ठी लेकर के एडिसन चले गए अपनी मां के पास। पिताजी गुजर चुके थे एडिसन के। मां को एक चिट्ठी दी। ध्यान रखना विद्यार्थियों, विद्यार्थी, मां, हौसला, ये सारी बातें यहां छुपी हुई है। एक मां को वो चिट्ठी दी। हो सकता है उसकी, उसी मां की भूमिका में आज आप पांच सात साल बाद आओ और आपको ये बात याद आए। तो वो चिट्ठी मां पढ़ती है और मां की आंखों से आंसू निकलने शुरू हो जाते हैं। एडिसन बेचारा पढ़ नहीं पा रहा था, वो बार बार पूछ रहा था, मां क्या लिखा है, मां क्या लिखा है। तो मां ने अपने आंसू को पहुंचते हुए लिखा कि बेटा एडिसन, इसमें लिखा है कि आपका बेटा एडिसन बहुत ही उच्च बुद्धि का है और हमारा विद्यालय आपके इस बच्चे को नहीं पढ़ा पा रहा है, इसलिए आप किसी अन्यत्र विद्यालय में भर्ती करवाएं या खुद शिक्षा दें। और एडिसन को एक विश्वास हो गया कि मैं बहुत ही उत्तम बुद्धि का बच्चा हूं। जिस स्कूल को देश का नामी स्कूल कहा जा सकता है, वो स्कूल मुझे पढ़ा नहीं सकता, इसलिए मैं बहुत ही तीव्र बुद्धि का हूं। एक तो एडिसन को यह विश्वास हुआ कि कभी भी, मैं आपको कहता हूं, कभी भी खुद को कमजोर मत आंकना। एक एडिसन में विश्वास हो गया और एक मां ने काम कर दिया। मां बाजार गई, जब दुनिया की मशहूर स्कूल उसको पढ़ा नहीं सकती तो कौन सी स्कूल पढ़ाएगी, मां ने सोचा। मां बाजार गई, कुछ सामान्य किताबें लाई और अपना ज्ञान उसको दिया। कुछ समय के बाद मां तो चली गई, एडिसन दुनिया के महान आविष्कारक बने। एक नहीं, दो नहीं, उसने हजारों आविष्कार कर दिए। और कहते हैं कि एक दिन जब घर की सफाई में उन्होंने मां की वो पेटी खोली तो उनमें से वो पर्ची निकली और उस पर्ची को पढ़ा एडिसन ने, जिसमें लिखा हुआ था कि प्रिय अभिभावक, आपका बच्चा मंद बुद्धि का है या सामान्य से कम बुद्धि का है और हमारा विद्यालय आपके बच्चे को पढ़ा नहीं सकता। एडिसन फूट फूट के रोया।
विद्यार्थियों, इस कहानी से यह सलाह मिलती है, ये ज्ञान मिलता है कि कोई आदमी मंदबुद्धि का नहीं हो सकता। जिस स्कूल ने एडिसन को दुनिया का मंदबुद्धि का बालक कहकर के स्कूल से बाहर निकाला था, वो सदी का सबसे महान वैज्ञानिक बन गया। दूसरा, वह मां जिसने अपने विश्वास पर स्कूल ने बच्चे को मंदबुद्धि का घोषित कर दिया था, दुनिया का महान वैज्ञानिक बना दिया। इसलिए दुनिया की सबसे यदि कोई बड़ी शख्सियत शिक्षक के रूप में होती है तो वो होती है मां। और आप सबकी उपस्थिति, क्योंकि वो कुर्सियां खाली हो चुकी है और कई वर्षों से देख रहा हूं, देख रहा हूं, पिछले तीन चार वर्षों से देख रहा हूं कि ये तादाद बढ़ती ही जा रही है शिक्षा के क्षेत्र में, और उधर वो कुर्सियां खाली होती ही जा रही है। न जाने इसका अंजाम क्या होगा, लेकिन मुझे विश्वास है आप पर, क्योंकि आप ही संवारती है। एक बार एक समय पर आपका ही बच्चा उस कुर्सी पर जाकर के बैठेगा और वो अंत समय तक सुनता रहेगा। इसलिए एक मां दुनिया की सबसे मजबूत शिक्षक होती है और आपको एक मजबूत शिक्षक होने का दायित्व मिलेगा। जरूरी नहीं है कि आप टीचर बने, जरूरत इस बात की है कि एक सुसंस्कृत व्यक्ति पैदा करें। गर्व हो आपको आपके बेटे पर। और अंत में कहना चाहता हूं, जो भी जो बच्चे बैठे हैं उनके लिए कि यदि एडिसन असफलता से घबरा जाता, एक बात बीच में इसमें और आई थी कि पत्रकार ने एडिसन से पूछा कि कहते हैं कि आपने 999 बार बल्ब बनाने का प्रयोग किया और बल्ब नहीं बना, कभी आपके दिमाग में यह नहीं आया कि यह काम छोड़ दें? आप असफल हुए, आप डरे नहीं। एडिसन ने क्या उत्तर दिया कि कौन कहता है मैं असफल हुआ था, मैंने 999 वो मार्ग खोजे हैं जहां से होकर के बल्ब नहीं बनाया जा सकता, इसलिए कोई भी इंसान उन मार्गों से होकर के बल्ब बनाने की कोशिश मत करना। यह होता है पॉजिटिव एप्टीट्यूड, एक पॉजिटिव सोच। असफलता एक अपॉर्चुनिटी है। हमारी सोच होनी चाहिए कि ये एक अवसर था, चला गया तो कोई बात नहीं, अगला अवसर और आएगा, उसको हम भुनाने की कोशिश करेंगे। कभी भी मुश्किलों से मत डरना। वो एक राजस्थानी शायर ने कहा है कि हमें रात है हरगज काली, हमें रात है काली हरगज, रात ढलेला दिन उगेला, मेहनत करतो रेजे मानवी, मंजिल तक मुमकिन पूगेला। जज्बे वाली जोत जगाओ अंधियारो ढल जासी, बुरो केवणिया आसो कैसी सबरा बोल बदल जासी। मुझे दर्द होता है उन लोगों पे जो कभी कभार नकारात्मक बातों, बातों से बच्चों को घेर लेते हैं। कभी भी नकारात्मकता में मत फंसना। तो बुरो केवणिया आसो कैसी सबरा बोल बदल जासी। इसलिए आप कोशिश करिए, हो सकता है मेरे को सुनने के बाद या बहुत सारे वक्ताओं को सुनने के बाद आपके अंदर एक चिंगारी जल रही है, लेकिन मुझे दुख होता है कि ये चिंगारी बहुत जल्दी खत्म हो जाती है।
ये चिंगारी खत्म न हो जाए इसलिए आज रात को सोने से पहले ही जो बातें इस मंच से कही गई है उसको अपनी नोटबुक में नोट कर लें, और नोट की हुई बातें बार बार आपको नींद में भी याद दिलाएगी। तब कहता हूं कि या चिंगारी आग बनेला, थारी लग्न चिराग बनेला। आ चिंगारी आग बनेला, थारी लग्न चिराग बनेला। राग नींदरी त्याग जाग तू, थारे जाग्या भाग बनेला। मुश्किलां रे माथे माही ठोक मेहनत री कील मुसाफिर, पीछे मत ना देख मुसाफिर, आगे ही देख मुसाफिर। कभी भी पीछे मत देखना, हमेशा आगे देखने की कोशिश करना। और अंत में कहता हूं कि सफलता के नजदीक जाकर के जो आदमी, जो व्यक्ति रुक जाता है, जरूरी नहीं है सबको नौकरी मिले। उधर कुर्सियों से कोई बिजनेसमैन भी बनेगा, कोई अच्छा आर्टिस्ट भी बनेगा, क्योंकि गणपत जी कह करके गए हैं कि कोई भूख नहीं मरता है। और मैं भी इस बात में विश्वास रखता हूं, सबको नौकरी मिलना जरूरी नहीं है, लेकिन इस प्रकृति ने आपको यदि पैदा किया है तो पालन पोषण करने की भी जिम्मेदारी उनकी है। लेकिन मेहनत करने का काम आपका है। खोखर जी की तरह ये जो बीच वाला पन्ना है ना, इसको बढ़िया हैंडराइटिंग से भरने का काम आपका है। तो कभी कभार हम सफलता के बहुत नजदीक जाकर के और गिर जाते हैं कि अब नहीं होगा। और जो लोग ये करते हैं उनके लिए मैं कहता हूं कि कवि चिराग जैन की वो दो लाइनें याद रखिएगा कि जिसको तुम नाकामी समझकर थक हार बैठ रहे हो ना, क्योंकि बहुत सारे मेरे स्टूडेंट भी मैंने देखे हैं, मेरे मित्र भी देखे हैं, एक कदम पीछे रह करके और चले जाते हैं। कि जिसको तुम नाकामी समझकर थक हार बैठ रहे हो ना, उसके ठीक एक कदम पे तेरी मंजिल का दरवाजा है। एक कदम पीछे रह गए आप, दुनिया में इतिहास लिखने से चूक जाओगे। इसलिए कदम लास्ट तक बढ़ाते रहना, सफलता जरूर मिलेगी। और एक कमी मैंने बहुत देखी है इस क्षेत्र में, हालांकि अब परिस्थितियां बदल रही है, आदमी सफल होने के बाद रुकता बहुत जल्दी है। कभी कभार हमारे समाज के बहुत बड़े आरएएस अधिकारी ओम जी को मैं सुनता हूं, वो कहते हैं कि मेरे से ब्रिलियंट टीचर और ग्राम सेवक बनकर के रह गए और मैं बन गया एसडीएम। ये बात हकीकत है। इस दौरों की धरती में तपता तपता कंकड़ सफल हो जाता है तो एक बार आराम करने की कोशिश करता है। मैं आपको कहता हूं आराम मत करना, क्योंकि ये जिंदगी एक ही है, इसमें जितने खेल खेलने उतने खेल ले, ये दोबारा नहीं मिलेगी, और मिलेगी तुम्हें पता नहीं होगा कि पिछले साल क्या या पिछले जन्म में क्या किया था। इसलिए ये जिंदगी एक ही है, जितने खेल खेलने उतने खेल ले, और कोई खेल ऐसा होगा जो तुम्हें इस दुनिया से जाने के बाद भी जिंदा कर देगा।
और जो पेन तुम्हारे पास लटकाई हुई, मैं हमेशा कहता हूं कि तुम्हारा जीवन इस पेन की तरह है। जब तक स्याही खत्म हो जाए उससे पहले कुछ ऐसी कहानी लिख देना जिसको पढ़ करके दुनिया बार बार दोहराए और आपको याद करें। इसलिए अपने आप के जीवन को पेन मानना। और कहता हूं कि मंजिल मिल जाने के बाद मत रुकना, क्योंकि मैं जो बात कह रहा हूं उसको नोट जरूर कर लेना कि मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल की तलाश कर। मंजिल मिल जाने के बाद रुकना मत, मंजिल से आगे बढ़ के मंजिल की तलाश कर। मिल जाए दरिया तो समंदर की तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, लेकिन ऐसा शीशा तलाश कर जो पत्थर को भी तोड़ दे। सजदों से क्या हुआ, दुनिया गुजर गई, ऐसा सजदा तलाश कर जो तुम्हें कोहिनूर बना दे। हमेशा आइडिया को ऊपर रखना, अपने ऐसे विचार को रखना जो आपको महान बना दे। तो बहुत बहुत धन्यवाद इस महाविद्यालय परिवार को, क्योंकि अब हलवा भी हो चुका है, कहने को बहुत बातें हैं, फिर कभी होगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं महाविद्यालय परिवार को और आप सबको, जिन्होंने इतनी तल्लीनता के साथ सब्र के बांध को टूटने टूटने से बचा लिया। और आप सभी अभिभावकों ने, विद्वान जनों ने जो यहाँ उपस्थित है, आपकी उपस्थिति इनके लिए एक हौसले का काम करेगी। और इनमें से कुछ लोग जरूर है जो बदलेंगे। और अंत में इस परिवार के लिए मैं कहना चाहूंगा, आपके लिए भी कहना चाहूंगा कि बहुत आएंगे नगमों की खिलती कलियां चुनने, मुझसे बेहतर कहने वाले और तुमसे बेहतर सुनने वाले। इसलिए मैं आपको बहुत बहुत दाद देना चाहता हूं कि आपने मुझे बहुत सुना। और अंत में जलते हुए दीपक को महफूज रखना, बड़ी दूर तक रात ही रात होगी। मुसाफिर है हम भी और मुसाफिर है आप भी, फिर कभी किसी और मोड़ पे मुलाकात होगी। इसी आशा और विश्वास के साथ बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका आभार, महाविद्यालय परिवार का आभार, आपने इस मरुभूमि के अंदर ये पौधा पनपाया, और आप सबको आभार कि आपने इस पौधे को संवारने का काम किया। एक दिन इस कारवें के आप बहुत बड़े पार्ट बनोगे, इसी आशा और विश्वास के साथ नमस्कार गलीपा।
बहुत ही।